हर्याना के खाद्यापूर्ती राजय मंत्री करंदेव कमभोष द्वारा आज यहां बसंत बिहार में जनस्वास विभाग की ओर से लगाए गए ट्यूब वेल का उद्गाटन किया गया इस सबसर पर राज्य मंत्री करंदेव कंभोष ने कहा कि सरकार द्वारा लोगों को मूलभूत सुविधाएं देने के लिए कई योजनाय चलाई गई है जिनके अंत्रगत जनस्वास विभाग की और से जिन कलोनियों में पानी का प्रबंध नहीं है महाँ पर विभाग की और से ट्यूब बेल लगा कर लोगों को पानी की सप्लाई दी जाएगी वहीं हर्याना के राज्य मंत्री करंदेव कंभोष ने समाचार एक्स्प्रेस से बात चीत करते हुए कहा कि मुख्य मंत्री मनोहरलाल के निर्तितम में निकाली जा रही आश्रवादियात्रा को लेकर भी विभिन ग्रामिन शेत्रों का दोरा किया जाएगा जिसके अंत्रगत कोड़क जटपूरा उचाना आदी कई गाओं में तुफानी दोरे किये गए और जन्द सभाए सम्भोधित की गई इस अफसर पर उन्होंने जन्द सभाओं में हर्याना सरकार की कल्यानकारी नीतियों के बारे में लोगों को अवगत करवाया उन्होंने कहा कि मुख्य मंदरी मनोहरलाल खटर के निरेतितम में जन आशिरवाद यात्र निकाली जा रही है उसके माध्यम से चुनावी बिगुल बजाया जाएगा और लोगों को हर्याना सरकार द्वारा गत साड़े चार साल में की गई उपलब्दियों के बारे में जानकारी दी जाएगी बसंद विहार इलाके में पर्यावरन सरंक्षन को बनाई रखने के लिए राजमंत्रे करंदेव के द्वारा पोधार ओपन कर पर्यावरन सरंक्षन का संदेश भी दिया गया इस मोके पर जन्स्वास्ति विभाग के उच अधिकारियों के अलावा भाजपा पार्टी के कारे करता भी मुझूद रहे